भारत का एक ऐसा गाउं जहां दूद खरीदने की नहीं देने पड़ते पैसे यहां दूद और लसी मिलेगी बिल्कुल फ्री क्या है कहानी, क्या है रहस्य आज किस समय में प्रतिदिन महंगाई बढ़ते ही जुआ रही है ऐसे में खाने की चीजों की कीमतें तो आसमान चुही रही है वहीं दूद की कीमतें भी दिन प्रतिदिन बढ़ते ज़ा रही है कुछ शहर में दूद 80 रुपे लीटर तो कुछ शहरों में 70 रुपे मिलता है गाउं में भी दूद की कीमत 50-60 रुपे प्रतिलीटर है महंगाई की वजह से गरीम आद्वी का अपने बच्चे को इतना महंगा दूद पिलाना काफी मुश्किल है कई सारे बच्चों को इसी कारण दूद का पोशन नहीं मिल पाता है महंगाई के इस दौर में आज हम आपको एक ऐसे गाउं की कहानी बताने जुआ रही है जहां दूद और लसी फ्री में मिलती है जिहां दूद और लसी बिल्कुल फ्री तो चलिए जौनते हैं कि आखिर ये गाउं कहां है भारत का एक राज्यो है हर्याना जहां एक जिला है बिवानी और बिवानी जिले में है एक गाउं नातुबास इस गाउं में करीब 750 घर बने हुए हैं ये वही नातुबास गाउं हैं जहां आपको दूद और लसी खरीदने पर पैसे नहीं देने पड़ते अब ऐसा क्यों है चलिए जानते हैं मिडियर्ट ब्योट्स के मुताबिक नातुबास के लगभग हर घर में दो से तीन गाए या भैस मौजूद है बाब जूदिस के इस गाउं में कोई दूद का विजनस नहीं करता अगर किसी को जरूरत होती है तो उसको मुफ्त में दूद दे दिया जौता है लेकिन बेचवा नहीं जाता है इस गाउं के निवासी बताते हैं कि 155 सल पहले की बात है गाउं में एक भ्यंकर महमारी काफी तेजी से फैल रही थी जुस वजह से एक एक कर गाउं के जानवर मरने लगे उस वक्त गाउं के एक महंत फूल पूरी ने जीवित पचे जानवरों को एक पेड़ से बांद दिया और कहा कि आज से इस गाउं में कोई भी परिवार दूद का बिजनस नहीं करेगा गाउं वालों ने भी महंत की बात मान ली और दूद बेजना बंद कर दिया इसके बाद सब धीरे-धीरे ठीक होने लगा बस तब से लेकर आज तक इस गाउं के लोग दूद और लसी का बिजनस नहीं करते अगर किसी को ज़रूरत हो तो वे फ्री में दे देते हैं तो ये थी कहानी भीवानी के नातुबास गाउं की जहां दूद आपको बिलकुल फ्री में मिलता है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें और इसी तरह की मज़दार और रोचक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें